हाई फ्रेंड्स विल्किम टू ग्यानियर दोस्तों आज बात करेंगे एमली क्योड डियस सिरफ के बारे में यह सिरफ लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए या लिफ 52 डियस से क्या अच्छा है क्या बुरा है और यह क्यों दियो जाता है सब कुछ जाने के इस वीडियो में सब कुछ तो देखते रहे हैं दोस्तों यहां पर हम बात करें एमली क्योड डियस की तो कुछ कंपनियां ब्रेंड नेम्स उसी हिसाब रखती है जो कि उनकी कंपनी का नाम होता है तो एमिल फार्मस्टेटिकल इसको बनाती है ठीक है और इसकी ड्रोइश ट्रेंट आती है हंड एक सिरफ है यह बेसिकली हर्वल होता है मतलब कि इसमें कोई जाड़ा अलोपेथिक नहीं है सिर्फ हर्वल जड़ी बूटियों का इसमें एक्स्ट्रेक्ट होते हैं तो यह बेसिकली क्या होता है जैसे कि आपन जानते हैं लिप फिप्टी टू बहुत ज़्यादा बहुत चीज़ है तो पहले समझेंगे कि भाई यह का यूज कहां किये जाएगा तो देखा भाई लेवर की होने वाली समस्या है ठीकर ना लेवर की समस्या का होती जब कोई वैक्ति लंबे-लंबे समय समय तक शराब पीता है या लंबे-लंबे समय तक एंसे ड्रग्स लेता है मतलब की नौन स्टेरोडल एंट इंफ्लमेंटेड ड्रग्स जो दर्द को बुखार को कम करने के दवाईयों के आदत होती है लोगों की कि वो खाते रहते हैं उनको दर्द हुआ उन्हों दवाई है जो लोग लंबे समय से दवारा रहें दर्द की जो लंबे समय शराब पी रहे हैं तो इनको तो यह दिया है जाता है ठीक है साथी डागेशन को इंप्रूब करने के लिए भूग को बढाने के लिए कई कि लोगों की इस्तिती वाद्याया थे उनको भूग नहीं लगती ह खाना खाते हैं तो पच्छता नहीं है तो यह सब कुछ कबर करता है ठीक है और लेवर को हेल्दी रखने के लिए लेवर शिरोसिस हैपिटाइटिस और ज्वाइंडिस यह तीनों समस्या लेवर की है आदमे को पीलिया हो जाए है एक बाइरल इंफेक्शन होता है और सिरोसिस जिसमें हिरिवर सिकोल में लगता है ठीक है तो यह सारी समस्याव में इसको चलाया जाता है लंबे समय चलाया जाता है तब जाकर करें इसका रजल्ट देखने को मिलता है सेम जो इंडिकेशन में बताया आपको यह आप लिप टूटू के भी कह सकते हैं ठीक है तो यह है ब अंदर कंपोजिशन होता है ठीक है सारा हरवल है कोई भी व्यक्ति ले सकता है कोई साइट नहीं देता है फिर भी कुछ साब दानिया आपको पता होना चाहिए कि अब जब अब लेने वाले हों जैसे कि दोस्तों आपको इसको कभी भी एक्स की डाउट नहीं करते मलब की जतना डूस रेकमेंड है उतना है लेना चाहिए जरू से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए चोटे बच्चों की महुंसे दूर रखना चाहिए क्योंकि छोटे बच्चों के सकती है इसको लेने के बाद शबतानिया है साइड एफेक्ट्स की बाद अगर घ्याद लें सब्सक्राब होता है और जब भी हो तो आपस को एक दोदन बंद कर सकते हैं ठीक है काम किते दिन मुस्त को बहुत दोसे लेना ही पड़ेगा वैसे वी कमपनी बोलती है दो से तीन महिने कि This को आपको कोर्स करना पड़ेगा ठीक है चोटे अँट्य होते हैं जो फिलेत देसकते हैं जो बच्चा सञे उसके लिए आदी चम्मच सुबेशां दे सकते हैं अडिल्स के लिए बात किया तो दो से तीन मच right तीन चम्मच दे सकते हैं दिन में तीन बार और दो से लेकर तीन मेने तक यही इसका डोज होता है आई होप आप समझ करे होंगे एमली क्योड डियस के बारे में वीडियो अच्छे लगात लाइक कर सकते हैं चैनल को नई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसा ही इंटरस्टिंग मेडिकल वीडियो देखने के लिए आप देख रहेते ग्यानियार्दा मेडिकल चैनल मैं हूं श्रीवाँ तो मैं मिलता आप से अगली वीडियो में जहन बंद मातरम